नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। विमर्श, नैरेटिव, ये एक ऐसी चीज़ है सार्वजनिक जीवन में, राजनीति में, समाज में और इसके अलावा देश में। किसी देश को बनाने, किसी समाज को बनाने, बिगाड़ने, उसको बड़ी से बड़ी जो विभीषिका हो उसको पृष्ठभूमि में डाल देने, छोटी सी बात को बड़ा बना देने, नायक को खलनायक और खलनायक को नायक बना देने में इसकी बहुत बड़ी भूमिका होती है। आप समझिए कि इस देश में 75 साल से जो हो रहा था, यानी 2014 के पहले की बात कर रहा हूँ, बहुत से लोगों को बुरा लगता है कि ये 2014 का कट ऑफ क्यों, वो क्या उससे पहले सब कुछ ख़राब हो रहा था, क्या अब जो हो रहा है सब कुछ अच्छा हो रहा है? मैं अच्छे ख़राब की बात ही नहीं कर रहा हूँ। तो उससे पहले जो हो रहा था वो ख़राब था, अच्छा था, ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, किसी को उस पर ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। अब जो हो रहा है उसके बारे में भी हम आप जानते हैं, तो कोई मेरे जजमेंट से आप उससे प्रभावित ना होइए। मैं कोई फैसला नहीं सुना रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ कि विमर्श का असर क्या होता है और वो कैसे नैरेटिव सेट करता है, लोगों की मानसिकता बनाता है, इसकी बात कर रहा हूँ। तो पहली, आज़ादी के साथ ही, अब आप देखिए आज़ादी के साथ ही जो पार्टीशन के समय, विभाजन के समय दंगे हुए, विस्थापन हुआ, इतिहासकारों की नज़र में, ये मेरा कथन नहीं, इतिहासकारों की नज़र में मानव इतिहास में इतना बड़ा विस्थापन, इतने बड़े पैमाने पर लोगों की मौत एक छोटे से अंतराल में कभी नहीं हुई। जर्मनी में जो होलोकॉस्ट हुआ उसकी कहानियाँ आज तक बताई जाती हैं, उस पर फिल्में बनती हैं, उपन्यास लिखे जाते हैं, किताबें लिखी जाती हैं, लेख लिखे जाते हैं, डॉक्यूमेंट्री बनती है, नाटक होते हैं। आज तक नई पीढ़ी को बताने की कोशिश होती है कि हुआ क्या था, हुआ क्यों था और क्यों गलत था वो, और क्यों इसको याद रखना सही है। आप बताइए, हमारे विभाजन विभीषिका जो थी, जो विभाजन विभीषिका दिवस मनाने का फैसला narendramodi की सरकार ने किया, तो उसकी प्रशंसा की बजाय आलोचना हुई कि क्यों पुरानी बात को याद रखना, क्यों पुराने घाव को रेदना, और ये कि कुछ लोगों को बुरा लग सकता है। किनको बुरा लग सकता है? जिन्होंने लोगों की हत्या की, महिलाओं से बलात्कार किया, घर लूट लिए, घर जला दिए, उनको बुरा लग सकता है, या उनके परिजनों को बुरा लग सकता है, या उनसे जो जुड़े हुए हैं, जो अपने को जुड़ा हुआ मानते हैं, उनको बुरा लग सकता है। तो उनको बुरा लगने की परवाह क्यों करनी चाहिए? तो उन्नीस और उसके बाद घटनाओं की बहुत लंबी सूची है, मैं केवल चार पांच घटनाओं के जरिए आपको बताने की कोशिश करूंगा। 1946 में, इनमें से एक दो बातें ऐसी हैं जो अलग-अलग वीडियो में उनका जिक्र कर चुका हूं, लेकिन यहाँ उस क्रम में बताना ज़रूरी है। 1946, सितंबर 1946, jawaharlalnehru देश के प्रधानमंत्री बने। चुने हुए प्रधानमंत्री नहीं थे, ये आपको भी मालूम है, और कांग्रेस पार्टी की पहली पसंद भी नहीं थे, गांधी जी की पहली पसंद थे, इसलिए प्रधानमंत्री बने। लेकिन उन्होंने शपथ कहाँ ली? उन्होंने यूनियन जैक के नीचे शपथ ली, यानी ब्रिटिश झंडे के नीचे, और ब्रिटेन की महारानी के नाम की शपथ ली, और ब्रिटिश वायसराय ने शपथ दिलाई। कोई आज तक आलोचना आपने सुनी है? इसका जिक्र भी सुना है? केवल पासिंग रेफरेंस में इसकी बात कहीं आपको किसी किसी किताब में मिल जाएगी। इसके लिए नेहरू की कांग्रेस पार्टी की कभी आलोचना आपने नहीं सुनी होगी। लेकिन पीडीपी और बीजेपी का समझौता होता है, गठबंधन की सरकार बनती है, वहाँ पर मुफ्ती मोहम्मद सईद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उसमें अटल जी मौजूद होते हैं, वहाँ पर जम्मू कश्मीर का भी झंडा लगा। इस पर वाजपेयी की बीजेपी की आलोचना होती है कि ये अलगाववाद है और ये किस तरह का समझौता है। लेकिन जितनी चर्चा उसकी हुई उसका दशांश भी जो है वो चर्चा नहीं हुई। नेहरू ने यूनियन जैक के नीचे शपथ लेना क्यों स्वीकार किया, क्यों नहीं मना कर दिया? भाई हो सकता है कि मना करने के बाद भी ये होता, लेकिन एक बार मना तो करते, ये अपना इरादा तो जाहिर करते, वो भी नहीं किया। 1990 में कश्मीर घाटी से कश्मीरी हिंदुओं का पलायन हुआ। क्यों हुआ? क्योंकि वहाँ मस्जिदों से ऐलान हो रहा था कि या तो धर्म परिवर्तन कर लो, या फिर अपनी बहन बेटियों को हमारे लिए छोड़कर चले जाओ, या फिर अगर यहाँ रहना है तो मरने के लिए तैयार रहो। तो उनके सामने पलायन के अलावा कोई रास्ता नहीं था। उस पर 30 साल तक कोई फिल्म नहीं बनी, 30-32 साल तक। 32 साल बाद एक व्यक्ति जो है vivekagnihotri, वो, वो फिल्म बनाते हैं, तो एक इस देश का एक राज्य का मुख्यमंत्री विधानसभा में खड़े होकर उसका मजाक उड़ाता है। आप दुनिया के किसी भी देश में इस तरह की घटना, इस तरह की विभीषिका पर मजाक उड़ाते हुए, इतना संवेदनहीन व्यवहार करते हुए कभी नहीं देखा होगा किसी को। लेकिन ऐसा होता है और वो न्यू नॉर्मल बन गया, उसमें कोई बुराई नहीं। आज तक उसकी आलोचना जिन लोगों ने 1990 में कश्मीरी हिंदुओं के साथ जो कुछ हुआ उसकी आलोचना में, उसके विरोध में एक शब्द नहीं बोला, उनकी कथा बताने के लिए जो फिल्म बनी उसके विरोध में उनके, उनके बयानों को इकट्ठा करें तो पूरी एक किताब बन जाएगी। अब ये आप कहेंगे कि ये मुद्दा कहाँ से लाए, क्यों लाए? ये मुद्दा आया salimkhan, जो सलमान खान फिल्म अभिनेता सलमान खान के पिता हैं, बड़े डायलॉग राइटर हैं फिल्मों के, बड़ी हिट फिल्में लिखी हैं, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा, गुजरात दंगों का जिक्र आया तो उन्होंने कहा गुजरात की बात आज तक होती है, गुजरात से कम भयानक नहीं था उन्नीस सौ बानवे का मुंबई का दंगा। आप में से कितने लोगों को याद है कि उस समय मुख्यमंत्री कौन था, उसका नाम भी याद है? घटना की तो बात छोड़िए, लेकिन सबको याद है कि 2002 में narendramodi मुख्यमंत्री थे। क्यों? क्योंकि ये लगातार बताने की कोशिश, लगातार ये नैरेटिव खड़ा करने की कोशिश कि भूलने ना पाए, ये बताते रहो और narendramodi को दिखाते रहो कि ये दंगाई हैं, दंगा कराते हैं। 2002, आज हम 2023 में हैं, 21 साल हो गए, एक दंगा नहीं हुआ। 2014 तक मुख्यमंत्री रहे गुजरात के, एक दंगा नहीं हुआ। 1980 और 1985 में गुजरात में दंगा हुआ और महीनों दंगा चला। गुजरात समाचार, जो गुजरात का सबसे बड़ा जो है अखबार है, उसका दफ्तर जला दिया गया। कितने लोग मारे गए, कितने, कितनों का घर जला, कितनों के साथ बलात्कार हुआ, इसका कोई हिसाब नहीं। लेकिन उस, उसका जिक्र आप कभी नहीं सुनेंगे। कोई नहीं बताएगा कि माधव सिंह सोलंकी के मुख्यमंत्री रहते 1980 और 85 में कितने बड़े दंगे हुए और क्यों हुए, उसके लिए कौन जवाबदेह है, इसकी बात कोई नहीं करेगा। इमरजेंसी 1975 में 25 और 26 जून की रात इमरजेंसी लगी। इस देश के लोगों के सारे मौलिक अधिकार छीन लिए गए और यहाँ तक कि जीने का भी अधिकार छीन लिया गया। प्रेस की स्वतंत्रता खत्म हो गई, बोलने की आज़ादी खत्म हो गई। ये सब कुछ हुआ और इस सब को हमारे देश के सुप्रीम कोर्ट ने सर झुकाकर स्वीकार कर लिया, कोई विरोध नहीं हुआ। और याद रखिए, पिछले वीडियो में कहा था, फिर कह रहा हूँ, ये सब हुआ जब 1973 का केशवानंद भारती का जजमेंट आ चुका था, जिसमें बेसिक स्ट्रक्चर के डॉक्ट्रिन की स्थापना की गई थी। कहा गया था कि बेसिक स्ट्रक्चर में कोई सरकार कभी बदलाव नहीं कर सकती, वो संसद के बदलाव संशोधन के अधिकार के बाहर है। फिर भी हुआ, बड़े-बड़े परिवर्तन किए गए, एक तरह से पूरा संविधान ही बदल दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने कुछ नहीं कहा, अखबारों पर सेंसरशिप लग गई, विपक्ष के जितने नेता थे सब गिरफ्तार हो गए, किसी के खिलाफ कोई आरोप नहीं था, लेकिन उनको गिरफ्तार करके जेल में रखा गया 19 महीने, जब तक इमरजेंसी हटाने की घोषणा नहीं हुई। तो ये सब हुआ। मैं ये याद नहीं दिला रहा हूँ कि इमरजेंसी में हुआ, मैं ये याद दिला रहा हूँ कि जिस पार्टी ने ये किया वो आज जनतंत्र की रक्षक के रूप में सामने खड़ी है।
वो अभिव्यक्ति की आज़ादी की मांग करने वालों के साथ खड़ी है और कह रही है कि अभिव्यक्ति की आज़ादी खतरे में है, जनतंत्र खतरे में है और लोग सुनने को तैयार हैं। ऐसी पार्टी को जिसने ये काम किया, ये कुकर्म किया, उसको इस मुद्दे पर बोलने का भी कोई नैतिक अधिकार है क्या? जो लोग उसके विरोध में जेल गए, 19 महीने जेल में रहे, विरोध में संघर्ष किया, वो वो जनतंत्र के हत्यारे हो गए, वो अभिव्यक्ति की आज़ादी के विरोधी हो गए। और जिन्होंने ये सब किया, क्यों हो गए विरोधी? क्योंकि जिन्होंने 1975 में ये सब किया, उनको लगता है कि ये ऐसा कर सकते हैं। तो जिसने किया वो अपराधी नहीं है, वो उस पर कोई आरोप नहीं है। जिसके बारे में ये परसेप्शन बनाया जा रहा है कि ये ऐसा कर सकते हैं, वो अपराधी है, उसको सज़ा मिलनी चाहिए। ये बीबीसी का जो नया बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री आई है, वो इसी को याद दिलाने के लिए 2002 के दंगों को, कि आप भूल न जाएं। ये नैरेटिव को बनाए रखने के लिए narendramodi को नायक नहीं बनने देना है, खलनायक बनाना है, बनाकर रखना है, इसके लिए आई है। और इसमें देश विदेश के लोग शामिल हैं, जितनी भारत विरोधी ताकतें हैं सब शामिल हैं। इसके बारे में एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, बीबीसी की जो डॉक्यूमेंट्री है उसमें विस्तार से इसकी चर्चा करूंगा। आज सिर्फ इतना ही कि इस डॉक्यूमेंट्री का उद्देश्य भारत के बढ़ते कदम को रोकना, भारत की बढ़ती हैसियत को रोकना, narendramodi का विश्व में बढ़ता हुआ जो कदम है, प्रभाव है, उसको सीमित करना, रोकना। सबको मालूम है कि इस समय जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत के पास है। दुनिया भर के बड़े-बड़े देशों के बड़े नेता सब आएंगे यहाँ पर। उससे पहले ये करना ज़रूरी था narendramodi को एक खास तरह की रोशनी में दिखाने का। तो हमसे क्या कहा जाता है कि हम विभाजन की विभीषिका भूल जाएं। हमसे कहा जाता है कि कश्मीर में हुए हिंदुओं के नरसंहार को भूल जाएं। हमसे कहा जाता है कि उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिखों के नरसंहार को भूल जाएं। हमसे कहा जाता है कि उन्नीस सौ पचहत्तर में हमारे मौलिक अधिकार छीन लिए गए, संविधान को पूरी तरह से बदल दिया गया, संविधान को कुचल दिया गया, उसे भूल जाएं। लेकिन दो हज़ार दो का गुजरात का दंगा कभी न भूलें। अब सवाल यह है कि ये होता कैसे है और क्यों होता है? ये होता है इसलिए कि जब नैरेटिव बनाने का अधिकार, अधिकार से भी ज़्यादा नैरेटिव बनाने की, विमर्श बनाने की क्षमता एक खास वर्ग में होती है, एक खास विचारधारा के पास होती है, तब इस तरह का विमर्श बनता है।
और वो विचारधारा कभी नहीं चाहती कि उससे जो असहमत है उनकी विचारधारा आगे बढ़ने पाए। उनकी विचारधारा को नीचे लाने, उनकी विचारधारा को बदनाम करने के लिए ये नैरेटिव बनाए जाते हैं और ये फैलाए जाते हैं और ये लोगों को यकीन दिला दिया जाता है कि यही सच है। तो बड़ी घटना हो आपके साथ, यानी आपके परिवार के किसी व्यक्ति की हत्या हो जाए तो उसे भूल जाइए, लेकिन उनके परिवार में किसी को खरोंच आ गई है तो इसको आप आजीवन याद रखिए। ये ये है नटशेल इस इस विमर्श का, इस इस नैरेटिव बनाने वालों की सोच का। ये इस विचार से चलते हैं कि हमारी विचारधारा जो कहती है वही समाज को स्वीकार करना चाहिए, यही सच्चाई है, यही वास्तविकता है। इसीलिए इतिहास का लेखन जिस तरह से हुआ एक खास विचारधारा के चश्मे से देखकर, जो सच्चाई थी, जो हजारों लोग थे जिन्होंने आज़ादी के आंदोलन में बलिदान दिया, उनको भुला दिया गया। एक परिवार सबसे बड़ा हो गया। अठारह सौ सत्तावन का जो पहला स्वतंत्रता संग्राम था उसकी कितनी चर्चा होती है, नेहरू के भाषणों की कितनी होती है, नेहरू के वक्तव्यों की कितनी होती है, उनकी विचारधारा क्या थी उसकी कितनी होती है। अंग्रेज गए न होते कभी अगर अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह न हुआ होता। अंग्रेज किसी भूख हड़ताल से और किसी आमरण अनशन से छोड़कर नहीं गए। मुख्य रूप से दो बड़े कारणों से गए। अठारह सौ सत्तावन का जो संग्राम हुआ उसकी वजह से, और उसके अलावा नेताजी सुभाष चंद्र बोस की वजह से, जो उन्होंने सेना बनाई और उसके बाद हमला किया, अंडमान निकोबार को उन्होंने स्वतंत्र कराया, वहाँ पर भारतीय झंडा लहराया। लेकिन ये सब बताया नहीं जाता क्योंकि उनका उससे नैरेटिव बिगड़ जाता है। उनको मालूम है कि अगर ये सब बातें बता दी गई तो हम जिनको बड़ा बताने की कोशिश कर रहे हैं, हम जिनको महानायक बताना चाहते हैं, वो सामान्य व्यक्ति लगने लगेंगे। तो सामान्य को महानायक बताना है और महानायक को सामान्य व्यक्ति बताना है। ये नैरेटिव पिछले 75 साल से चल रहा है और अब भी काफ़ी हावी है। ये डॉक्यूमेंट्री और उसको लेकर जिस तरह उसको दिखाने की जो होड़ लगी हुई है, वो बताती है कि वो मानसिकता अभी गई नहीं है और वो मानसिकता अभी बहुत कमज़ोर भी नहीं हुई है, बहुत ताकतवर है। वो राफेल पर प्रधानमंत्री की बात नहीं सुनती, वो राफेल पर संसद में कहे गए दूसरे मंत्रियों की बात नहीं सुनती, वो राफेल पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले की बात नहीं सुनते, वो वो सीएजी की रिपोर्ट को नहीं सुनते। वो कहते हैं कि हम जो बता रहे हैं वो मानो। हम कह रहे हैं कि इसमें घोटाला हुआ तो मान लो कि घोटाला हुआ। सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है इससे क्या मतलब है? लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑब्जर्वेशन में भी अगर कुछ बोल दे सरकार के खिलाफ तो वो फैसले की तरह पेश किया जाएगा।
इस नैरेटिव से बचिए। मेरा सिर्फ ये कहना है आपसे कि इस खेल को समझिए, आंखें और कान खुले रखिए, किसी के कहने पर मत जाइए, मेरे कहने पर भी मत जाइए। आप अपनी आंखें और कान खुली रखिए, देखिए, समझिए, पढ़िए कि जो कुछ कहा जा रहा है, कोई कह रहा है, उसके पीछे उसकी मंशा क्या है। मंशा अच्छी है तो बात मान लीजिए, मंशा पर शक हो तो और खोजबीन कीजिए। तो ये जो नैरेटिव बनाने वाले हैं आजकल, उनमें बड़ी छटपटाहट है। उन्हें लग रहा है कि 2014 गया, 2019 चला गया, अब 2024 भी हाथ से निकल रहा है, तो इसलिए उनकी छटपटाहट और बढ़ती जा रही है। उनको लग रहा है कि कुछ भी करो, गलत करो, सही करो, नैतिक करो, अनैतिक करो, अपने देश के दुश्मनों से मदद लो, कुछ भी करो, लेकिन इस व्यक्ति को, इस, इस, इस सरकार को आगे मत बढ़ने दो। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो उस, इस सरकार की वजह से, इस, इस व्यक्ति की वजह से, इस प्रधानमंत्री की वजह से दुनिया में देश का नाम आगे बढ़ रहा है। नहीं चाहिए हमको, उनका कहना है। हम जैसे थे वैसे ठीक है, लेकिन हमारा नैरेटिव चलना चाहिए, हम जो कह रहे हैं वही सही माना जाना चाहिए। तो इस देश में ये 75 साल से मुनादी है कि एक खास विचारधारा के लोग जो कहें वही सही, बाकी जो कहें वो झूठ के अलावा और कुछ हो नहीं सकता है। अब देखिए, एक, एक आखिरी उदाहरण देकर बात अपनी ख़त्म करूंगा। TADA, terrorist and disruptive activities prevention act 1987 में बना। गुजरात में 1 लाख मुसलमान जेल में बंद किए गए इस कानून के तहत। ये कानून आतंकवाद के खिलाफ था। कब तक? 1993 तक, जब तक संजय दत्त की गिरफ्तारी नहीं हुई। संजय दत्त की गिर-, और वो 1 लाख जो बंद थे उनको सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी सरकार की आलोचना की और सबको रिहा कर दिया। और जब जैसे ही संजय दत्त की गिरफ्तारी हुई, ये कानून कम्युनल हो गया, इसको हटाने का दबाव बन गया। दबाव इतना बना कि अटल बिहारी वाजपेयी ने उसको हटाकर पोटा ले आए। वो अलग बात है कि यूपीए ने आ-, आने के बाद, सत्ता में आने के बाद 2004 में पोटा को भी हटा दिया। तो कानून अगर उनके मुताबिक है तो सेक्युलर है, अगर उनकी विचारधारा के खिलाफ जाने लगे तो कम्युनल हो जाता है। तो इन ये उदाहरण देकर मैं आपको सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इस तरह के विमर्श को समझिए और इसका प्रतिकार करने के लिए तैयार रहिए। इसका प्रतिकार तभी आप कर सकते हैं जब आप सजग होंगे, चौकन्ने होंगे और वेल इन्फॉर्म्ड होंगे। तो आज के अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।